नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Rewantraj mathematics में। दोस्तों दोपहर के ठीक तीन बज चुके हैं और आप सभी को पता है कि तीन बजे अपना मेगा टेस्ट स्टार्ट हो जाता है। तीन बज चुके हैं दोस्तों, जल्दी से लाइव आ जाइए, जल्दी से जुड़ जाइए मेरे प्यारे साथियों सभी मेरे साथ, और फिर इस मेगा टेस्ट की शुरुआत करते हैं। जितने लोग आ चुके हैं एक बार लाइक और शेयर कर दीजिए, जो लोग नहीं आए हैं दोस्तों उनको भी बुला लीजिए। राजस्थान जीके के 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों लेके आ गया हूं, तो जल्दी से लाइक और शेयर कर दीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आवाज़ एकदम क्लियर आ रही है या नहीं आ रही है। चलिए तो दोस्तों इक्यावन से लेकर के सौ तक कुल पचास प्रश्न है अपने, इक्यावन से लेकर सौ तक क्वेश्चन चलेंगे। क्या आप रेडी है? एक बार कमेंट करके बताएं। आप टेस्ट देने के लिए तैयार हो क्या मेरे प्यारे साथियों? एक बार कमेंट करके बता दीजिए सभी लोग। चलिए आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने दोस्तों, इक्यावन नंबर, महाराणा प्रताप की जन्म स्थली है। ऑप्शन देखिए, चित्तौड़, उदयपुर, हल्दी घाटी या कुंभलगढ़। बताइए इक्यावन नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? महाराणा प्रताप की जन्म स्थली है। चलिए बहुत ही बढ़िया, डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। कुंभलगढ़ जो है महाराणा प्रताप की जन्म स्थली है, कुंभलगढ़, डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, लाइक शेयर कर दीजिए जल्दी से इस लाइव सेशन को। अगला है, बोरा समाज का उर्स कहाँ लगता है? बाड़मेर, अजमेर, गलियाकोट या उदयपुर। जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। बोरा समाज का उर्स कहाँ लगता है? बाड़मेर, अजमेर, गलियाकोट या उदयपुर। चार ऑप्शन आपके सामने अवेलेबल है दोस्तों। चलिए सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, गलियाकोट में बोरा समाज का उर्स लगता है, सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, तिरपन नंबर आपके सामने है। राजस्थान में पंचायत समिति का प्रधान अपना इस्तीफा किसे देता है? जिला प्रमुख, उप प्रधान, जिला कलेक्टर या संभागीय आयुक्त। तिरपन नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, बताइए जल्दी से कमेंट करके। पंचायत समिति का प्रधान अपना इस्तीफा किसे देता है? चलिए ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जिला प्रमुख को देता है अपना इस्तीफा। ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। जिन दोस्तों ने ए ऑप्शन बताया बिल्कुल करेक्ट है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिएगा, बांसवाड़ा व डूंगरपुर के मध्य के भूभाग को किस नाम से जाना जाता है? कांवल, भाकर, गिरवा या मेवल। अब बताइए चौपन नंबर का राइट आंसर। बांसवाड़ा व डूंगरपुर के मध्य के भूभाग को किस नाम से जाना जाता है दोस्तों?
बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड। डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, मेवल नाम से जाना जाता है। डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे साथियों। चौपन नंबर का डी ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। पिचपन नंबर पे चलते हैं दोस्तों, लाइक शेयर करते रहिए। अगला पिचपनवा क्वेश्चन है, मावट क्या है दोस्तों? पहला ऑप्शन है राजस्थान के पहाड़ी क्षेत्रों में पैदा होने वाली वनस्पति, राजस्थान में शीत ऋतु में होने वाली वर्षा, सूखाग्रस्त क्षेत्रों में पशुओं के लिए उगाया जाने वाला चारा, या रेगिस्तानी क्षेत्र में चलने वाली गर्म लू। बताइए पिचपन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सभी दोस्तों को कमेंट करना है, लाइक और शेयर करना है मेरे प्यारे साथियों। बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड। बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। राजस्थान में शीत ऋतु में होने वाली वर्षा को मावट कहते हैं दोस्तों। बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। अगला चलिए दोस्तों, निम्न में से कौन सी खारे पानी की झील नहीं है? सांबर, जयपुर, पचपदरा, बाड़मेर, कायलाना, जोधपुर या लूणकरणसर, बीकानेर। कौन सी जो है खारे पानी की झील नहीं है दोस्तों, ये पूछा गया आपसे। छप्पन नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी से कमेंट करके बताएँ दोस्तों। चलिए बहुत ही बढ़िया, सभी का राइट आंसर आना चाहिए दोस्तों, सभी का। कायलाना जोधपुर, यहाँ पे सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। कायलाना जोधपुर जो है मीठे पानी की झील है, ये खारे पानी की झील नहीं है। अगला देखना दोस्तों, शुष्क वन अनुसंधान संस्थान आफरी कहाँ स्थित है? नागौर, बीकानेर, जैसलमेर या जोधपुर। दोस्तों सत्तावन का राइट आंसर बताइए, शुष्क वन अनुसंधान संस्थान आफरी कहाँ पर स्थित है? चलिए जल्दी से बताइए सत्तावन का राइट आंसर। बिल्कुल डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, जोधपुर में है शुष्क वन अनुसंधान संस्थान आफरी, ठीक है। अगला देखिए दोस्तों, मेजा बाँध कहाँ पर स्थित है? अट्ठावन नंबर क्वेश्चन आपके सामने अवेलेबल है, चार ऑप्शन आपके सामने अवेलेबल है। मेजा बाँध कहाँ पर है? भीलवाड़ा, बांसवाड़ा, अजमेर, उदयपुर। बताइए जल्दी से राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों। मेजा बाँध कहाँ पर है दोस्तों, ये बताना आपको। चलिए भीलवाड़ा में है मेजा बाँध दोस्तों, ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। ए ऑप्शन जिन दोस्तों ने बताया बिल्कुल करेक्ट आंसर है। उनसाठ नंबर पे आ जाइए, राजस्थान में नवाबों की नगरी के नाम से विख्यात कौन सा शहर है? अजमेर, भरतपुर, टोंक या सिरोही। उनसाठ नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, जल्दी से बताइए। नवाबों की नगरी किसे कहा जाता है दोस्तों? जब आपको नगरों के उपनाम पढ़ाए थे तब ये आया था नवाबों की नगरी। बताइए जल्दी से राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों।
चलिए उनसाठ नंबर का राइट आंसर बताइए दोस्तों, सभी का राइट आंसर आना चाहिए इस क्वेश्चन का। बहुत ही बढ़िया, टोंक यहाँ पर करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों। सी ऑप्शन जो लोग बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट है। राजस्थान में नवाबों की नगरी के नाम से टोंक जाना जाता है। सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। अगला देखिए साठवां क्वेश्चन, प्रसिद्ध वेणेश्वर धाम कहाँ पर स्थित है? नवाटापरा गांव, देसूरी गांव, भूमगढ़ गांव या इनमें से कोई नहीं? बताइए प्रसिद्ध वेणेश्वर धाम कहाँ पर स्थित है दोस्तों? चार ऑप्शन आपके सामने अवेलेबल है। क्वेश्चन नंबर साठ का राइट आंसर आप सभी को बताना है। चलिए जल्दी से बताइए साठवें का राइट आंसर क्या हो जाएगा? बहुत ही बढ़िया, नवाटापरा गांव में स्थित है दोस्तों प्रसिद्ध वेणेश्वर धाम। ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। साठ में जिन्होंने ए बताया है बिल्कुल करेक्ट है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिए इकसठ नंबर, किस मंदिर के बारे में कहा जाता है कि उसके निर्माण में पानी के इस्तेमाल, पानी की जगह घी इस्तेमाल किया गया था? पानी का इस्तेमाल नहीं बल्कि घी का इस्तेमाल किया गया था। ये किस मंदिर के विषय में कहा जाता है? ऑप्शन है श्रीनाथ जी मंदिर नाथ द्वारा, दूसरा है भाडासा जैन मंदिर बीकानेर, तीसरा है सावलिया जी का मंदिर चित्तौड़गढ़, चौथा है जामेश्वर महादेव उदयपुर। जल्दी से बताइए इकसठ का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? किस मंदिर के बारे में कहा जाता है कि उसके निर्माण में पानी के स्थान पर घी इस्तेमाल किया गया था दोस्तों? सभी प्यारे दोस्तों को कमेंट करना है, जो चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट करा है लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करना है दोस्तों आपको। चलिए बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा, भाडासा जैन मंदिर बीकानेर, बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। बासठ नंबर पे आ जाइए दोस्तों, सुबटिया लोकगीत का संबंध किससे है? ऑप्शन आपके हैं ग्रासिया स्त्री से, सती स्त्री से, वीरांगना स्त्री से या भील स्त्री से। बताइए सुबटिया लोकगीत का संबंध किससे है? बासठ नंबर का राइट आंसर बताइए दोस्तों। चलिए सुबटिया लोकगीत का संबंध किससे है दोस्तों? बिल्कुल भील स्त्री से है दोस्तों सुबटिया लोकगीत का संबंध। डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा, डी ऑप्शन। ठीक है, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखिएगा, मथेरण कला, मथेरण किस जिले की प्रसिद्ध लोक कला है दोस्तों ये बताना है। मथेरण किस जिले की लोक प्रसिद्ध लोक कला है? जोधपुर, चूरू, बीकानेर या उदयपुर। जल्दी से बताइए तिरसठ का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों। 63 नंबर आपके सामने अवेलेबल है। चार ऑप्शन मैंने आपको बताए, आप आपको राइट आंसर बताना है कि मथेरण किस जिले की प्रसिद्ध कला है। चलिए जल्दी से कमेंट कीजिए दोस्तों, लाइक और शेयर करते रहिए, कमेंट करते रहिए दोस्तों। हर रोज़ तीन बजे आपके लिए मेगा टेस्ट। बिल्कुल बीकानेर इसका करेक्ट आंसर रहेगा। तीसरा ऑप्शन सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों। मथेरण कला जो है वो बीकानेर की फेमस है दोस्तों, सी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन देखिएगा, लोक देवता तेजाजी का महाराज का पवित्र तीर्थ स्थल बांसी दुगारी, बांसी दुगारी कहाँ पर स्थित है दोस्तों ये बताना है। लोक देवता तेजाजी का महाराज का पर पवित्र तीर्थ स्थल बांसी दुगारी कहाँ पर स्थित है दोस्तों? ऑप्शन है नागौर, बूंदी, बीकानेर या झालावाड़। जल्दी से बताइए चौसठ का राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए चौसठ का राइट आंसर बी ऑप्शन रहेगा दोस्तों, बूंदी में स्थित है बांसी दुगारी, बिल्कुल बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, कौन से जिले निम्न में से कौन से जिले अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित है? चार ऑप्शन आपके सामने हैं, आप ध्यानपूर्वक इनको पढ़िए और बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। पैंसठ नंबर क्वेश्चन आपके सामने अवेलेबल है दोस्तों, जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। निम्न में से कौन से जिलों का जो समूह है वह अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित है दोस्तों? जल्दी से कमेंट कीजिए, लाइक और शेयर कीजिए दोस्तों। पैंसठ नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल पहला ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है। गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर और बाड़मेर ये चार जिले राजस्थान के अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित है, जो कि पाकिस्तान के साथ सीमा बनाते हैं, जिसे रेड क्लिफ रेखा कहा जाता है और उसकी लंबाई एक हज़ार सत्तर किलोमीटर है। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखिएगा, छियासठ नंबर क्वेश्चन आपके सामने अवेलेबल है। सिरोही क्षेत्र की पहाड़ियों को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? भाकर, बोराट, गिरवा या संगलिया। अब आप 66 का राइट आंसर बताइए दोस्तों। सिरोही क्षेत्र की पहाड़ियों को स्थानीय भाषा में क्या कहते हैं, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। चलिए बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा भाकर, ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सिरोही क्षेत्र की पहाड़ियों को स्थानीय भाषा में भाकर कहा जाता है दोस्तों, ए ऑप्शन जिन्होंने बताया है बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखिए, चूरू में ताल छापर क्यों प्रसिद्ध है? आप क्वेश्चन ध्यान से देख लेंगे ना, देख लेना, मैं आगे भी ऑप्शन आपको बताने वाला हूँ। चूरू में थाल ताल छापर क्यों प्रसिद्ध है? पहला है विशाल एनिकट के कारण, दूसरा ऑप्शन है काले हिरण का अभ्यारण्य है, ताल महादेव मंदिर के कारण या हथकरघा उद्योग के कारण। अब आप मुझे बताइए ताल छापर अभ्यारण्य क्यों प्रसिद्ध है दोस्तों? सभी को आना चाहिए राइट आंसर। 67 नंबर आपके सामने अवेलेबल है दोस्तों, ताल छापर अभ्यारण्य क्यों प्रसिद्ध है? बिल्कुल बिल्कुल काले हिरण का अभ्यारण्य दोस्तों, काले हिरणों के अभ्यारण्य के लिए फेमस है। बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा 67 का बी ऑप्शन। ठीक है, अगले देखिए, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड किसे कहा जाता है दोस्तों? कल परसों के मॉडल पेपर में भी ये सवाल था, मुझे बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड किसे कहते हैं? कुरजा, साइबेरियन सारस, गोडावणिया, चिंकारा। जल्दी से बताइए 68 का राइट आंसर क्या हो जाएगा।
सभी दोस्तों को कमेंट करना है दोस्तों, सभी को, जितने लोग भी जुड़ गए हैं, हर रोज तीन बजे क्लास होती है दोस्तों ये। चलिए, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड दोस्तों गोडावण को कहा जाता है, सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखना दोस्तों, अरावली पर्वतमाला दक्षिण पश्चिम में राजस्थान के किस जिले से प्रारंभ होकर उत्तर पूर्व की ओर जाती है? जालोर, उदयपुर, प्रतापगढ़ या सिरोही। जल्दी से बताइए दक्षिण पश्चिम में कौन सा जिला है जहां से अरावली पर्वतमाला शुरू होती है दोस्तों, ये बताना आपको 69 में। चार ऑप्शन आपके सामने अवेलेबल है, आपको उस ऑप्शन का चूज करना है जो बिल्कुल करेक्ट है दोस्तों। चलिए राइट आंसर हो जाएगा सिरोही, डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों, सिरोही जिले से ये आरंभ होती है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिए सत्तर नंबर, बनास नदी पर कौन सा बांध बना हुआ है? रामगढ़ बांध, मेजा बांध, विसलपुर बांध या जवाई बांध। चार ऑप्शन आपके सामने है दोस्तों, राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए, बनास नदी पर कौन सा बांध स्थित है? सत्तर नंबर आपके सामने अवेलेबल है दोस्तों। बिल्कुल दोस्तों सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, बिसलपुर बांध स्थित है बनास नदी पर, सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला इकहत्तर नंबर है दोस्तों, किस विश्वविद्यालय का नाम पूर्व राष्ट्रपति सर्वपल्ली राधाकृष्णन के कृष्णन के नाम पर रखा गया है? ऑप्शन है राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय जोधपुर, दूसरा है राष्ट्रीय आयुर्वेद विश्वविद्यालय जोधपुर, तीसरा है केंद्रीय विश्वविद्यालय अजमेर, चौथा है राजस्थान स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय जयपुर। बताइए सेवेंटी वन का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? सेवेंटी वन का राइट आंसर बताना है दोस्तों, जल्दी से बताइए। चलिए बिल्कुल दोस्तों सभी को कमेंट करना है, लाइक और शेयर करना है दोस्तों। बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रीय आयुर्वेद विश्वविद्यालय जोधपुर का नाम जो है वह सर्वपल्ली राधाकृष्णन रखा गया है दोस्तों। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, वनस्थली विद्यापीठ डीम्स विश्वविद्यालय किस जिले में स्थित है दोस्तों? बहत्तर नंबर आपके सामने अवेलेबल है, बताइए वनस्थली विद्यापीठ जिसे डीम्स विश्वविद्यालय कहते हैं किस जिले में स्थित है? जयपुर, अजमेर, टोंक या सवाई माधोपुर, जल्दी से बताइए। सेवेंटी टू का राइट आंसर दोस्तों, वेरी गुड। सेवेंटी टू का राइट आंसर सी ऑप्शन रहेगा दोस्तों, सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सी ऑप्शन यहाँ पर सही आंसर है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिए, जनसंख्या 2011 के अनुसार राज्य में सर्वाधिक एवं न्यूनतम लिंगानुपात वाले जिले कौन से हैं? बांसवाड़ा झुंझुनू, बांसवाड़ा सीकर, प्रतापगढ़ झुंझुनू या प्रतापगढ़ सीकर। अब बताइए 73 का राइट आंसर।
73 आपके सामने अवेलेबल है दोस्तों, चार ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं, आपको राइट आंसर का चूज करना है दोस्तों। चलिए सभी दोस्त लाइक और शेयर कर दीजिए दोस्तों। 73 का राइट आंसर ए ऑप्शन रहेगा दोस्तों, बांसवाड़ा और झुंझुनू करेक्ट आंसर हो जाएगा। ए ऑप्शन जिन दोस्तों ने बताया था, बहुत बहुत स्वागत, बहुत बहुत साधुवाद दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, शेखावाटी क्षेत्र में निम्न भूमि को क्या कहा जाता है? कूचा, टिब्बा, खारड़ा या जोहड़? बताइए दोस्तों 74 का राइट आंसर। शेखावाटी क्षेत्र, सीकर, चूरू, झुंझुनू ये वाले हैं, तो शेखावाटी क्षेत्र में निम्न भूमि को क्या कहते हैं दोस्तों, ये पूछा गया आपसे। चलिए करेक्ट आंसर रहेगा डी ऑप्शन, जोहड़ कहा जाता है दोस्तों, जोहड़, डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। काफी लोगों ने बिल्कुल सही बताया था। अगला क्वेश्चन आ रहा है 75, सभी का सही होना चाहिए, इजी क्वेश्चन है दोस्तों। राजस्थान का प्रवेश द्वार किससे कहा जाता है? भरतपुर, अलवर, जयपुर या धौलपुर? जल्दी से बताइए 75 का राइट आंसर। राजस्थान का प्रवेश द्वार किसे कहते हैं दोस्तों? 75 नंबर आपके सामने अवेलेबल है, जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। बिल्कुल भरतपुर यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर है दोस्तों। अगले क्वेश्चन में देखिए, राजस्थान के किस प्रदेश में एंटीसोल समूह की मृदा पाई जाती है? काफी बार ये क्वेश्चन रिपीट कर दिया गया है दोस्तों, अब आपका राइट आंसर होना चाहिए दोस्तों। राजस्थान में किस प्रदेश में एंटीसोल समूह की मृदा पाई जाती है दोस्तों, बताइए जल्दी से। पूर्वी, पश्चिमी, दक्षिणी पूर्वी या दक्षिणी, बताइए जल्दी से राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों। बिल्कुल 76 का राइट आंसर बी ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों, पश्चिमी भाग में पाई जाती है, बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला, राजस्थान की पहली सिंचाई परियोजना जिसे संपूर्ण सिंचाई फव्वारा पद्धति से होगी कौन सी थी? यमुना जल सिंचाई परियोजना, जाखम बांध परियोजना, भीखाबाई सागवाड़ा नहर परियोजना या नर्मदा नहर परियोजना। 77 का बताइए दोस्तों, सभी को राइट आंसर कमेंट करना है। क्वेश्चन नंबर 77 आपके सामने अवेलेबल है दोस्तों, जल्दी से बता दीजिए 77 का राइट आंसर क्या हो जाएगा। बिल्कुल डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, 77 का डी जिन दोस्तों ने बताया है बिल्कुल करेक्ट आंसर है दोस्तों, 77 का डी ऑप्शन। अगला देखिए 78 आपके सामने अवेलेबल है कि जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में सर्वाधिक जनसंख्या वाले नगरों का आरोही क्रम कौन सा है दोस्तों? सर्वाधिक जनसंख्या वाले नगरों का आरोही क्रम बताना है 2011 की जनगणना के अकॉर्डिंग दोस्तों। चार ऑप्शन आपके सामने अवेलेबल है, आप बताइए 78 का राइट आंसर क्या हो जाएगा। सभी प्यारे साथियों को कमेंट करना है दोस्तों, सभी को।
चलिए बिल्कुल सी ऑप्शन काफी लोग बता रहे हैं, सी ऑप्शन ही करेक्ट आंसर होगा। जयपुर एक नंबर पर, फिर जोधपुर, कोटा और अजमेर, ये सर्वाधिक जनसंख्या वाले चार नगर है दोस्तों। 2011 की जनगणना के अनुसार सी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला देखिए 79, कपास उत्पादन में राजस्थान का भारत में स्थान कौन सा है? दूसरा, चौथा, छठा या आठवां? जल्दी से बताइए 79 का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? कपास उत्पादन में राजस्थान का भारत में कौन सा स्थान है? सभी दोस्तों को कमेंट करना है दोस्तों। चलिए सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, छठा स्थान है दोस्तों, छठा स्थान। अस्सी नंबर क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है दोस्तों। अब राजस्थान में मानसून का जुआ किसे कहते हैं? कृषि को, पशुपालन को, खनिज को या जलवायु को? बताइए अस्सी नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? मानसून का जुआ किसे कहा जाता है राजस्थान में? बिल्कुल दोस्तों सभी का राइट आंसर आना चाहिए इसका। वेरी गुड मेरे प्यारे दोस्तों, बहुत अच्छी तैयारी आपकी, आप इसे कंटिन्यू रखिए दोस्तों। कृषि को दोस्तों राजस्थान में मानसून का जुआ कहते हैं, ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है, ए ऑप्शन। ठीक है, अगला देखिए इक्यासी नंबर, राजस्थान राज्य के सकल घरेलू उत्पाद में कृषि एवं पशुपालन का योगदान कितना रहता है? 10 से 15 परसेंट, उन्नीस से 25 परसेंट, चौबीस से 30 परसेंट या 32 से 36 परसेंट। बताइए इक्यासी नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? राज्य के सकल घरेलू उत्पादन में कृषि एवं पशुपालन का योगदान कितना रहता है दोस्तों? सभी मेरे प्यारे साथियों को 81 का राइट आंसर कमेंट करना है दोस्तों, कोई भी पीछे नहीं रहना चाहिए। जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए बिल्कुल 81 का right answer C option correct रहेगा। 24 से 30 परसेंट जो है वह पशुपालन का योगदान रहता है और कृषि एवं पशुपालन का योगदान रहता है। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों, सी ऑप्शन। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए बयासी नंबर देखो दोस्तों, तिल के कुल कृषि कर्षित क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का भारत में कौन सा स्थान है? तिल उत्पादन दृष्टि से या तिल के कर्षित क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का भारत में स्थान बताना है। पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा, जल्दी से तो ये बयासी नंबर का राइट आंसर। बयासी नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दूसरा स्थान है दोस्तों, तिल की कृषि क्षेत्रफल का दृष्टि से राजस्थान का भारत में दूसरा स्थान है। ठीक है, अगला देखिए, राज्य में पाली जाने वाली देसी मुर्गियां किस नस्ल की है? अकरा व बदेरी, आकोला एवं अजमेरी, बसरा एवं असीलिया, रानी खेत एवं लाल हॉर्न। जल्दी से बताइए तिरासी का राइट आंसर क्या हो जाएगा? राज्य में पाली जाने वाली देसी मुर्गियों की नस्लें कौन सी है?
देसी मुर्गियों की नस्लें बतानी है दोस्तों, आपको ध्यान रखना है। चलिए तिरासी का राइट आंसर कमेंट कर दीजिए दोस्तों, सभी लोगों को कमेंट करना है। बिल्कुल तिरासी का सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। बसरा एवं असील जो है वो देसी मुर्गियों की नस्ल है, राजस्थान में पाली जाने वाली। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में प्राथमिक सहकारी दुग्ध उत्पादक समितियों की संख्या कितनी है? दस हजार, दस हजार नब्बे, ग्यारह हजार या चौदह हजार आठ सौ बाईस। जल्दी से बताइए सहकारी दुग्ध उत्पादक समितियों की संख्या कितनी है राजस्थान में? 84 नंबर आपके सामने अवेलेबल है दोस्तों, जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए 84 का कमेंट कर दीजिए दोस्तों, सभी लोग 84 का कमेंट करेंगे जल्दी से। जो नए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लेना दोस्तों। बिल्कुल डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चौदह हजार चार सौ आठ सौ बाईस जो है सहकारी दुग्ध उत्पादक समितियों की संख्या, डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, गिरल परियोजना किससे संबंधित है? दोस्तों क्वेश्चन बहुत अच्छे अच्छे हैं। गिरल परियोजना किससे संबंधित है? ताप विद्युत, जल विद्युत, परमाणु विद्युत या गैसीय विद्युत। जल्दी से बताइए 85 का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? गिरल परियोजना किससे संबंधित है दोस्तों? गिरल परियोजना का संबंध किससे है दोस्तों? चार ऑप्शन आपके सामने अवेलेबल है, काफी लोगों के आंसर आने स्टार्ट हो चुके हैं। बिल्कुल ए ऑप्शन करेक्ट आंसर रह जाएगा, ताप विद्युत परियोजना है गिरल परियोजना। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? एक बार सब कमेंट करके बताओ भाई, कमेंट करके बताओ। आपके लिए केवल मेहनत की जा रही है दोस्तों, सभी को कमेंट करके बताना है मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है टेस्ट में दोस्तों। दिल खोल के कमेंट कर दो मेरे प्यारे साथियों। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे फिर। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, छियासी नंबर। एक ही जिले से प्रारंभ होकर समाप्त होने वाला राज्य का एकमात्र राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? N H eighty nine, N H एक सौ तेरह, एन एच सेवेंटी नाइन ए या एन एच ग्यारह बी। जल्दी से बताइए एटी सिक्स का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? एटी सिक्स का, एटी सिक्स का कौन सा राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों? सभी दोस्तों को कमेंट करना है 86 का राइट आंसर। बिल्कुल सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, एन एच सेवेंटी नाइन। ठीक है, सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, राजस्थान का एकमात्र अल्पसंख्यक शिक्षक प्रशिक्षण महाविद्यालय कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन आपके अजमेर, झालावाड़, टोंक या नागौर। जल्दी से बताइए 87 का राइट आंसर। राजस्थान का एकमात्र दोस्तों अल्पसंख्यक शिक्षक प्रशिक्षण महाविद्यालय कहाँ पर स्थित है?
चलिए बिल्कुल बी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा दोस्तों, झालावाड़ में स्थित है। बी ऑप्शन आपका 87 का राइट आंसर है, बी ऑप्शन। अगला देखिए 88 नंबर आपके सामने आ रहा है। राजस्थान में 50 प्रतिशत से कम महिला साक्षरता वाले जिलों की संरचना है, संख्या है 10, 12, 15 या 18। राजस्थान में 50 परसेंट से कम महिला साक्षरता वाले जिलों की संख्या पूछी गई है दोस्तों, बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा 88 का। सभी दोस्तों को कमेंट करना है, सभी साथियों को कमेंट करना है। 88 नंबर आपके सामने अवेलेबल है। बिल्कुल दोस्तों 18 जिले हैं, डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। ऐसे 18 जिले हैं राजस्थान में जिनमें महिला साक्षरता जो है 50 प्रतिशत से कम है। अगला क्वेश्चन देखिए, किसी राज्य का उच्चतम विधि अधिकारी कौन होता है? राज्य का दोस्तों, किसी भी राज्य का उच्चतम विधि अधिकारी कौन होता है दोस्तों? महान्यायवादी, महाधिवक्ता, सॉलिसिटर जनरल या विधि विभाग का महासचिव। जल्दी से बताइए 89 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा, महाधिवक्ता करेक्ट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। ठीक है, किसी भी राज्य का उच्चतम विधि अधिकारी होता है दोस्तों महाधिवक्ता। ठीक है, काफी लोगों ने सही बताया था, बिल्कुल करेक्ट है। आगे बढ़िए, राजस्थान में सर्वप्रथम राष्ट्रपति शासन कब लागू हुआ था? पॉलिटिकल का क्वेश्चन है दोस्तों, उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ सतहत्तर, उन्नीस सौ अस्सी या उन्नीस सौ बानवे। जल्दी से बताइए नब्बे का राइट आंसर क्या हो जाएगा? 90 नंबर आपके सामने है दोस्तों, 100 तक के 50 क्वेश्चन देखेंगे राजस्थान जीके के, बताइए राइट आंसर क्या होगा दोस्तों। चलिए बिल्कुल ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। सर्वप्रथम जो राष्ट्रपति शासन है उन्नीस सौ सड़सठ में लगा था राजस्थान में, ए ऑप्शन जिन दोस्तों ने बताया बिल्कुल करेक्ट है दोस्तों। अब आप एक लो एक बार जो है लाइक और शेयर कर दीजिए दोस्तों, लाइक कम है, एक बार लाइक करिए जल्दी से जाकर के। अगला क्वेश्चन है इक्यानवे नंबर, राज्य का उच्चतम न्यायालय लेख जारी कर सकता है। कौन सा लेख जारी कर सकता है राज्य का उच्च न्यायालय? बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध या उपयुक्त सभी। जल्दी से बताइए इक्यानवे का राइट आंसर क्या हो जाएगा। राज्य का राज्य उच्चतम न्यायालय कौन सा लेख जारी कर सकता है दोस्तों? चार ऑप्शन आपके सामने अवेलेबल है, 91 का आपको राइट आंसर कमेंट करना है। चलिए जल्दी से कमेंट करते रहिए मेरे प्यारे साथियों, जितने लोग भी जुड़े हैं लाइक और शेयर बनता है दोस्तों ऐसी क्लास पर। बिल्कुल उपयोग सभी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, डी ऑप्शन सही है, बिल्कुल इक्यानवे का डी ऑप्शन सही है। बारानवे पे आ जाइए, राज्य मंत्री परिषद सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है राज्यपाल के प्रति, विधानसभा के प्रति या विधान परिषद के प्रति या लोकसभा के प्रति। बताइए बारानवे का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों। राज्य मंत्री परिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होती है दोस्तों?
बारानवे का राइट आंसर कमेंट करना दोस्तों। 92 नंबर आपके सामने अवेलेबल कर दिया मैंने, अब बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। Very good, B option correct answer रहेगा। राज्य मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। बी ऑप्शन जिन दोस्तों ने बताया बिल्कुल करेक्ट आंसर है दोस्तों। अगले क्वेश्चन पे आइए मेरे प्यारे साथियों। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जयपुर का शासक कौन था जिसने अंग्रेजों को सहायता पहुंचाई थी? दो बार ये क्वेश्चन आ चुका आपके सामने। तख्त सिंह, स्वरूप सिंह, राम सिंह द्वितीय या सरदार सिंह। बताइए दोस्तों 93 का राइट आंसर क्या हो जाएगा। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जयपुर का कौन सा शासक जिसने अंग्रेजों को सहायता पहुंचाई थी दोस्तों? बिल्कुल सी ऑप्शन सही है, राम सिंह द्वितीय दोस्तों, सी ऑप्शन आपका करेक्ट है 93 में। 94 में आगे बढ़ते हैं दोस्तों। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक मान्यता प्रदान की गई है? दोस्तों बहुत ही अच्छा अच्छे लेवल का क्वेश्चन अब आपके सामने है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक मान्यता प्रदान की गई है? दो सौ छप्पन, तीन सौ अड़सठ, एक सौ चौपन या दो सौ तैंतालीस बी। जल्दी से बताइए चौरानवे का राइट आंसर क्या हो जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल वेरी गुड। चौरानवे का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? जल्दी से कमेंट कर दीजिए, काफी लोग कमेंट करने लगे हैं। चौरानवे का राइट आंसर बताइए दोस्तों। Very good, D option correct answer हो जाएगा दोस्तों। डी ऑप्शन दो सौ तैंतालीस बी में जो है संवैधानिक मान्यता प्रदान की गई है पंचायती राज संस्थाओं को। ठीक है, आगे बढ़िए। हमारे संविधान में ग्यारहवीं अनुसूची कब जोड़ी गई? 1990, उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ बानवे या उन्नीस सौ तिरानवे? जल्दी से बताइए 95 का राइट आंसर। दोस्तों सभी टॉपिकों को टच करते हुए आपका टेस्ट होता है, मेगा टेस्ट जिसे कहते हैं हम दोस्तों। लाइक और शेयर करते रहिए। ये लगभग आपका बारहवां मेगा टेस्ट चल रहा है। आपको जो है प्लेलिस्ट मिल जाएगी दोस्तों मेगा टेस्ट नाम से, तो आप वहां पर देख सकते हैं सारे के सारे टेस्ट। चलिए ग्यारहवीं अनुसूची दोस्तों कब जोड़ी गई? बिल्कुल उन्नीस सौ तिरानवे में जोड़ी गई है। डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा 95 का डी ऑप्शन। डी ऑप्शन जिन दोस्तों ने बताया बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, आगे बढ़िए दोस्तों 96, पंचायती राज संस्था के चुनाव लड़ने हेतु प्रत्याशी की निर्धारित न्यूनतम आयु सीमा क्या है? 18 वर्ष, 21 वर्ष, 25 वर्ष या 30 वर्ष? बताइए 96 का राइट आंसर। पंचायती राज संस्था के चुनाव लड़ने के लिए प्रत्याशी की निर्धारित न्यूनतम आयु क्या है दोस्तों? 96 का राइट आंसर बताइए दोस्तों। वेरी गुड दोस्तों, करेक्ट आंसर हो जाएगा 21 वर्ष है दोस्तों। चुनाव लड़ने के लिए 21 वर्ष है, 18 वर्ष जो है मतदाता की है दोस्तों। ठीक है, 21 वर्ष चुनाव लड़ने के लिए है। बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा 96 का। 97 में आ जाइए, ब्लॉक स्तर पर पंचायत समिति है।
ब्लॉक स्तर पर पंचायत समिति क्या है दोस्तों? परामर्शदात्री निकाय है, प्रशासनिक प्राधिकरण है, परामर्शीय समिति है या पर्यवेक्षकीय प्राधिकरण है? 97 का राइट आंसर बताइए मेरे प्यारे साथियों। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन केवल और केवल मेरे प्यारे साथियों के लिए लेकर आता हूं मैं। बहुत ही बढ़िया दोस्तों, आपका शानदार रेस्पॉन्स है। चलिए 97 का राइट आंसर कमेंट कीजिए, लाइक शेयर कर दीजिए दोस्तों, लाइक और शेयर बढ़ते रहने चाहिए मेरे प्यारे साथियों। 97 का राइट आंसर बताते हुए चलिए, बहुत ही बढ़िया। बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, प्रशासनिक प्राधिकरण है ब्लॉक स्तर पर पंचायत समिति। बी ऑप्शन आपका राइट आंसर रहेगा 97 का। ठीक है, 98 बताइए कि निम्नलिखित में से कौन सा स्थल राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का केंद्र नहीं था? अजमेर, जयपुर, नीमच या आउवा। कौन सा स्थल जो है राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का केंद्र नहीं रहा? अजमेर, जयपुर, नीमच या आउवा। जल्दी से बताइए 98 का राइट आंसर। वेरी गुड दोस्तों, कौन सा नहीं रहा है दोस्तों ये पूछा गया है, आप ध्यान से पढ़ें क्वेश्चन को। 98 का राइट आंसर बताना है, जल्दबाजी नहीं करनी है दोस्तों। बहुत ही बढ़िया बढ़िया दोस्तों, जयपुर जो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का केंद्र नहीं बना था। बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है 98 का। ठीक है, 98 में बी बताने वाले बिल्कुल करेक्ट है मेरे प्यारे साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका। अगला क्वेश्चन 99 देखिए, निम्न में से कौन सी नगरीय स्वशासन संस्था राजस्थान में अस्तित्व में ही नहीं है? नगर पालिका, नगर परिषद, नगर निगम या महानगर निगम। बताइए राजस्थान में कौन सी स्वशासन संस्था अस्तित्व में नहीं है? जल्दी से कमेंट कर दीजिए दोस्तों, राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे साथियों, जल्दी से बता दीजिए मुझे कमेंट करके। सभी को कमेंट करना है दोस्तों, सभी को। चलिए कमेंट कर दीजिए दोस्तों, राइट आंसर क्या हो जाएगा। बिल्कुल निन्यानवे का डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। महानगर निगम जो है वो अभी राजस्थान में अस्तित्व में नहीं है ये संस्था। डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। आज के जीके के अंतिम प्रश्न देखिए दोस्तों, नगर परिषद का अध्यक्ष क्या कहलाता है? नगर परिषद का अध्यक्ष क्या कहलाता है दोस्तों? मेयर, महापौर, सभापति या उप महापौर। जल्दी से बताइए क्या कहलाता है दोस्तों? मेयर, महापौर, सभापति या उप महापौर। नगर परिषद का अध्यक्ष क्या कहलाता है दोस्तों? अंतिम प्रश्न आपके सामने अवेलेबल है। चलिए सौ का राइट आंसर क्या हो जाएगा जल्दी से बता दीजिए दोस्तों। सौवां क्वेश्चन आपके सामने अवेलेबल है मेरे प्यारे साथियों, बहुत ही बढ़िया। सौ का राइट आंसर सभापति हो जाएगा दोस्तों। सी ऑप्शन आपके करेक्ट आंसर है दोस्तों। सी ऑप्शन बताने वालों का बहुत बहुत धन्यवाद। बताइए दोस्तों आज आपके पचास में से कितने क्वेश्चन सही हुए हैं? आज आपके पचास में से मेरे प्यारे साथियों इस टेस्ट में आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं जल्दी से कमेंट करके बताइए दोस्तों। सभी दोस्तों को कमेंट करना है कि आज आपके पचास में से कितने क्वेश्चन सही हुए हैं दोस्तों।
चलिए, बहुत ही बढ़िया। तो दोस्तों आज का टेस्ट कैसा लगा कमेंट करके बताइए। दोस्तों कल से कल से आप ध्यान रखना है, कल से सुबह सात बजे दोस्तों हिंदी का टेस्ट होगा। टाइम टेबल, नया टाइम टेबल लिख लीजिए दोस्तों, मैं पोस्ट भी कर दूंगा आपको टेलीग्राम पे। यदि आपने हमारे teligram group Rewantraj mathematics को ज्वाइन नहीं किया है तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, वहाँ से ज्वाइन कर लीजिए। नया टाइम टेबल लिखिए दोस्तों, सात बजे आपका हिंदी का टेस्ट होने वाला है कल से हिंदी का। सुबह दस बजे दोस्तों, दस बजे आपका शिक्षण अभिरुचि का टेस्ट रहेगा, शिक्षण अभिरुचि का टेस्ट रहेगा दोस्तों। तीन बजे आपका मेगा टेस्ट रहेगा और रात को नौ बजे आपकी रीजनिंग की क्लास रहेगी जिसमें भी टेस्ट चलेंगे। ठीक है, ये कल से टाइम टेबल है, नौ बजे मिलेंगे दोस्तों। आज रात को नौ बजे आपका शिक्षण अभिरुचि का टेस्ट है। तो दोस्तों मिलते हैं उस टेस्ट में, तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत।